बलराम की पत्नी रेवती के Time Travel की कहानी। आज के इस वीडियो में हम आपको बलराम की पत्नी रेवती के Time Travel की कहानी बताने जा रहे हैं। बहुत कम लोग ऐसे होंगे जो बलराम और रेवती के बारे में जानकारी रखते हैं, लेकिन यदि आपने महाभारत पढ़ी होंगी तो आपको पता होगा कि बलराम कौन है। लेकिन यदि आपको नहीं पता कि बलराम और रेवती कौन है तो कोई बात नहीं, हम आपको बता देते हैं। तो सबसे पहले रेवती की बात करते हैं। रेवती राजा काकुद्मी की बेटी और कृष्ण के बड़े भाई भगवान बलराम की पत्नी है। इसकी पूरी जानकारी आपको महाभारत और भागवत पुराण में मिल जाएगी। रेवती कुशस्थली साम्राज्य के शासक राजा काकुद्मी की इकलौती पुत्री थी। लेकिन जब रेवती के विवाह का समय आया तब राजा काकुद्मी को अपनी बेटी के लिए एक उचित वर खोजना था। तो एक उचित वर खोजने के लिए काकुद्मी भगवान ब्रह्मा की सलाह लेने के लिए रेवती को अपने साथ ब्रह्मलोक ले गए थे, क्योंकि उन्हें पता था कि भगवान ब्रह्मा उनके पुत्री के लिए उचित वर बता सकते हैं। जब राजा ब्रह्मा के पास पहुंचे तब ब्रह्मा ब्रह्मलोक के संगीतकारों के प्रदर्शन को देख रहे थे और इसलिए राजा काकुद्मी ने प्रदर्शन समाप्त होने तक धैर्यपूर्वक प्रतीक्षा की। इसके बाद ब्रह्मा ने रेवती के लिए एक योग्य पति के रूप में बलराम की सिफारिश की थी। इसके बाद काकुद्मी और रेवती पृथ्वी पर लौट आए और जब यह दोनों पृथ्वी पर लौट आए तब पृथ्वीलोक पर सब कुछ बदल चुका था। यहाँ का वातावरण और मौसम से अलग ही रूप लिया था। मनुष्यों के गुणों में भी भारी परिवर्तन आ चुका था। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि मनुष्यों के आकार में भी बहुत परिवर्तन आ चुका था। मनुष्यों की आयु भी घटकर काफी कम हो चुकी थी। अब राजा काकुद्मी अपने पुत्री को लेकर बलराम जी के पास पहुंच चुके थे। जैसे कि रेवती और बलराम अवश्य ही एक दूसरे के लिए काफी अच्छे वर थे, लेकिन इसमें एक छोटी सी समस्या भी आ चुकी थी और वह यह थी कि रेवती यह पूर्वयुग में पैदा हुई थी और इसी कारण वह आकार में बलराम जी से बहुत लंबी और और बड़ी भी थी। तो इसका उपाय निकालने के लिए बलराम जी ने अपना अस्त्र उठाया और उसी अपने दिव्य अस्त्र को राजकुमारी रेवती के सिर और कंधों को स्पर्श कराया। अस्त्र के स्पर्श होते ही रेवती का आकार घट चुका था और वह बलराम जी के आकार में बदल चुकी थी। फिर इसके बाद बलराम जी और रेवती का विवाह संपन्न हुआ। लेकिन क्या आपको पता है कि ब्रह्मलोक में समय पृथ्वी की अपेक्षा धीमी गति से बढ़ता था?
ऐसा भी कहा जाता है कि ब्रह्मा जी का एक दिन और रात दो कल्प के बराबर होता है और दो कल्प करीब आठ करोड़ वर्ष के बराबर होता है। कहानी के अनुसार राजा काकुदमी और रेवती ने केवल कुछ क्षण ही साथ में व्यतीत किए थे। ऐसा होने का कारण Time travel था और यही है बलराम की पत्नी रेवती के Time travel की कहानी। यदि आपको आज का यह वीडियो पसंद आया हो तो आप इसे अपने दोस्तों के साथ और सोशल मीडिया साइट पर ज़रूर शेयर करें। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक भी करें। और प्लीज़ हमें बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी, comment करके ज़रूर बताएं।